हेलो फ्रेंड्स, इंदोरी किरन कीचन में आपका स्वागत है फ्रेंड मैं आज आपके साथ में मक्खन मलाई फुल गोबी की रेसिपी शेयर कर रही है जिसको हम बटरी क्रीमी फ्लावर रेसिपी भी के सकते हैं इस तरह ये रेसिपी टोटली डिफरेंट है और बहुत अच्छी लगती है इसकी सबजी तो आप मेरा वीडियो शुरू से आखरी तक देखे क्योंकि इसमें अलग-अलग स्टेप्स में अलग-अलग तरह के हमको इंग्रिडियो पी यूज करना है और अलग तरह से ही रेसिपी बनती है तो फ्रेंड आपने मेरे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी प्रेस कर ले जिससे मेरे आने वले हर वीडियो के अपडेट आपको मिल सकेगी चेनल सब्सक्राइब करने के लिए और बेल आइकन प्रेस करने के लिए किसी तरह के पैसे नहीं लगते हैं तो आप मेरा चेनल सब्सक्राइब करें फ्रेंड में अपने इंग्रीडेंट सारे अपने डिस्क्रिप्शन वॉक्स में भी दे देती हूं तो आप वहां से भी इसके प्रपोर्शन चेक कर सकते हैं अब भी देख रहे हैं याँ पर यह मैंने पेन में तीन प्याज जो इस तरह से बड़े-बड़े पीसेस में काट लिए हैं और उबलने के लिए रख दिये हैं यह आप इसा तरह से उकलते हुए पानी मेंसे इस तरह से डुबाराके रख दिया थैं, जिसमें मैंने खाने का सोड़ा शूर भीगा रग दिया था। इसका रिजन कि नीए सबस्क्ताइब युद्र निकल जी है, पेस्ट्रि साइड हो गए हैं अभी मुझे इन प्याज को निकाल लेना है लोग गए है और पग भी गए है तो इनको अभी मुझे निकालके और मिक्सर पॉट में से पैस्ट बना लेनी है इसकी ते समय हमें पानी डालने की जरुरत नहीं है क्योंकि इसको उबालते समय वैसे ही इसने पानी काफी सारा सब कर लिया है और प्याज में पानी होता ही है तो फ्रेंट देखिए इसकी फाइन पैस्ट बन गई है अभी हम इससे निकल लेंगे पलने से क्या होता है इसमें जो असमेल होती है या कच्छापन होता है तो वो निकल जाता है और इसकी टेस्ट अच्छी आती है अभी मैंने यहां पर हरादनिया लिया है एक बॉल हरादनिया है और ये तीन हरी मिर्च ली है इसकी भी मुझे पेस्ट तयार कर लेनी है फ्रेंड मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर मगज भी ली है इसकी भी पेस्ट बना लेनी है मुझे मैंने तीन गंटे पहले पानी में बिगा दिया था अगर जल्दी करना है तो गरम पानी में हम 20-25 मिनिटिया आदा गंटा पहले भी बिगा सकते हैं देखिए यह अच्छी तरह से फाइन हो चुकी है इसे भी निकाल लूँगी मैं फ्रेंड मैंने इधर गेस अन कर दी है और यहां पर मैंने पॉट रख दी है यहां पर मैं तीन टेबल स्कून के करीब तेल एट करूँगी और यह बद्दर एट कर दूँगी यह बद्दर हॉममेड है फ्रेंड अभी इसमें बड़तार अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है मैं प्याज की पैस टेट कर दूँगी यह अच्छी तरह से पकी हुई है इसलिए हमको ज्यादा पकाने की जरुरत नहीं है इसे और साथ ही मैंने हरी मेर छारे धनिये की पैस्ट लिए है उससे प्याट कर दूँगी रेंड यह जब तक पक रहा है तब तक मैं यहाँ पर मैंने एक टेबस्पून खसकस ली थी और पंद्रा से बीस काजू लिया हुए है उसकी पैस्ट बना लेनी है मुझे काजू और जो खसकस ली इसको भी मैंने तीन घंटे पहले बिगाने रख दियाता है क्योंकि सबी मैंने साथ में ही बिगाने के लिए रखे थे तो अभी मुझे यह एड कर देना है यह प्यूरी एड करती है मैंने और साथ में मगजबी वाली पेस्ट भी मुझे यहां पर एड कर देना है इसे थोड़ा पका लेंगे सर्फेस पे तेल आने तब सर्फेस पे ओईल आ गया है और पड़र आ गया है अब ही हमें बागी के इंग्रेडियेंट एट कर लेना है तो मैं सबसे पहले यहां पर फल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर ज्यादा नहीं लिया है क्योंकि हमने अल्रेडी हरी मिर्च ली है और हमको काली मिर्च पाउडर भी एट करना है तो इसलिए मुझे लाल मिर्च पाउडर कम लिया है यह काली मिर्च पाउडर गरम मसाला चैनिया पाउडर जीरा पाउडर यह यहां पर मैंने आद्रक का पाउडर लिया हुआ है और ये लेसुन का है साथ में मैंने यहाँ पर आदे जायपल का पाउडर पी लिया है और हींग लिया है तो ये सारे मसाले मैं यहाँ पर एट कर दूँगी और इसे थोड़ी देर और हमको तीन से चार मिनिट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है तो मैं यहाँ पानी एट किया है मैंने दो टेबल स्पून के करी थोड़ा एक टेबल स्पून और एट कर दूँगी मसाला यह किसा है सफेद वारी जो पेस्ट होती है वह जल्दी से नीचे लगती है तो इससे बीच बीच में से भी घुमाते भी रहना है मुझे थोड़ी लो से थोड़ी हाय किये है स्पिड में मैं फ्रेंड मुझे यहाँ पर नमक एट कर देना है एककरडिंग टू टेस्ट है प्रेंड यह ओईल सर्वेस पर आ गया है अभी मुझे यहाँ पर हमने दही दिया है उससे एट करना है तो यह मैंने दही एट कर दिया है क्रीम दिया हुआ है तो एक टेबल स्पून अभी फिलाल में एट कर दूंगी में बहुत बढ़िया कुछ बढ़ी है अभी मुझे दो तीन मिनिट के लिए और इसे रब देना है पकने के लिए फ्रेंड मसाला चेक कर लेते हैं वाव बहुत बढ़िया कलर भी तिख रहा है बहुत अच्छी सुबंद आ रही है और यह हो चुका है अभी मैं क्या करती हूँ इसको नीचे उतार लूँगी और इसे गेस पर मुझे यहां पर कुकर रख देना है क्योंकि पाकी की प्रोसे हमारी कुकर में होने वड़ी है फ्रेंड यह कुकर में यहां पर मैं एक टेबल स्पूर्ण के करीब ओईल एट कर रही हूँ साथी मुझे एक बटर का तुकड़ा एट कर देना है यह बटर एट कर दिया है मसाले एट करना है तो मैंने एक स्टार पूल डाल चीनिका एकिंज का तुकड़ा एक मसाला इलाइची पांस से छे लोंग और चार इलाइची यह एट कर दी है और इसकी अच्छा अच्छे से तला गई है यह अभी मुझे क्या करना है यहाँ पर यह हमने गोबी का फ्लावर जो लिया है एक गोबी के फ्लावर को यहाँ पर एट कर देना है मैं पूरा जैसे दिख रहा है वैसे ही एट करने वाली हूँ इस तरह से मैंने हाँ पर एट कर दिया है थोड़ी इसके उपर कसूरी मेथी स्पिंकल कर दूँगी मसाला हमने पकाया हुआ है वह मसाला हमको इसके उपर डाल देना है यह इस तरह से इसमें हमको आदा मसाला ही डालना है इस पर क्योंकि बाद में हमको और मसाला लगने वाला है तो यह पूरा गोवी के उपर फेला लिया है आपको दिखरा होगा यह यह पूरा अच्छी तरह से फेला लिया है अभी मुझे क्या करना है इसको गेज पर रख देना है आप चाहे तो थोड़ा पानी भी एट कर सकते हैं आपर मैं थोड़ा सा नीचे लगना नीचे इसलिए दो टेबल स्कून के करीब पानी एट कर दी है अभी मुझे इससे लीड लगा के तीन से चार मिनिट पे रखना है और इससे लोड तो मेडियम पे रखना है फूल स्पीड नहीं करनी है और साथ ही हमको विसल भी नहीं करानी है इसकी तो तीन से चार मिनिट में ये फ्लावर अच्छी तरह से पक के तयार हो जाएगा और हमको फिर निकाल लेना है इससे इसका प्रेशर चेक कर लेंगे देखे, कुछ भी प्रेशर नहीं है पूरा ठंडा हो चुका है इसका प्रेशर और अभी हमको इससे नीचे उतार लेना है और खोल कर देख लेना है वाँ यह देखे, आपको दिखरी होगी अभी मुझे क्या करना है इससे निकाल लेना है सर्विंग प्लेट में अच्छी सी पप गई है यह यह फ्लावर निकाल लिया है बाहर और अभी इसके उपर हमको क्या करना है सर्विंग के समय इसके पार्ट करना है और वैसे निकालना है आपको और इसके उपर थोड़ा मसाल क्रीम एड़ कर देना हुआ थोड़ा क्रीम एड़ कर देना हुआ तो फ्रेंट दे किए यह हमारी क्रीमी फ्लावर बनके तयार है आप इसे खाईए खिलाइए सर्व कीजिए और बहुती टेस्टी बनती है इतनी ज्यादा टेस्टी सबजी है कि आपको इससे बार बर बनाने का मन करेगा और आप बार बर बनाएंगे बस निकालते समय थोड़ तो आप इस रेसिपी को पसंद करें लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन जरूर प्रेस करें और खुश रहे प्रसंद रहे स्वस्तर रहे थेंक्यू धन्यवाद